हम जानते हैं कि कोई भी भौतिक अथवा रासायनिक प्रक्रिया ये ऊष्मा के संवहन से जुड़ी होती है। ऊष्मा सहजता से नापी नहीं जा सकती, लेकिन दो वस्तुओं अथवा पदार्थों के बीच संवहित ऊष्मा के प्रवाह के कारण तापमान में होने वाले परिवर्तन को हम नाप सकते हैं। तापमान नापने के लिए हम थर्मामीटर का उपयोग करते हैं। कैलोरीमीटर से रासायनिक प्रक्रिया के दौरान निर्माण और अवशोषित हुए तापमान का मापन किया जा सकता है। किसी भी प्रक्रिया से पहले तथा प्रक्रिया के बाद तापमान में आए परिवर्तन को नापना आवश्यक होता है। कितनी मात्रा में ऊष्मा का स्थानांतरण हुआ है, इसका हिसाब हम एक सूत्र का उपयोग करते हुए निकाल सकते हैं। तापमान के अलावा हमें जिस पदार्थ पर प्रक्रिया हो रही है उसकी विशिष्ट ऊष्मा और उसकी घनत्व के विषय में जानकारी होना आवश्यक होता है। हम इस एल्यूमिनियम के रॉड को गर्म करेंगे, बाद में उसे पानी में डुबोएंगे। पानी का तापमान कमरे के तापमान जितना अर्थात 26.8 डिग्री सेल्सियस है। थोड़ी देर बाद रॉड और पानी का तापमान समान हो जाएगा। कैलोरीमीटर के उपयोग से हम एल्यूमिनियम के रॉड का प्रारंभिक तापमान कैसे नाप सकते हैं? प्रयोगशाला में इस्तेमाल किए जाने वाले कैलोरीमीटर बहुत ही अचूक होते हैं। ये साधन रासायनिक तथा भौतिक प्रक्रिया के समय होने वाली ऊष्मा के स्थानांतरण को नापता है। कैलोरीमीटर में तांबे का बर्तन और उसके साथ विलोडक होता है। उसे ऊन से रोधित किया जाता है। इस पूरे उपकरण को लकड़ी के आवरण में बंद किया जाता है। इसमें तापमापी को रखने के लिए एक धारक भी होता है जो थर्मामीटर प्रक्रिया से पहले और प्रक्रिया के बाद का तापमान नापता है। प्रमाणित कैलोरीमीटर के बजाय हम सादा कैलोरीमीटर बनाएंगे, जिसके लिए हम थर्माकोल के कप का इस्तेमाल करेंगे। ये बात याद रखनी है कि ये उपकरण अचूक ना होगा, लेकिन सिर्फ कार्य समझने के लिए ये उपयुक्त सिद्ध होगा। हम थर्माकोल के दो कपों का उपयोग करेंगे। थर्माकोल ये अच्छा ऊष्मारोधक है। हम एक कप को ऊपर से काट कर छोटा बना लेंगे। उसमें एक छोटा छेद है। इस छेद का उपयोग थर्मामीटर अंदर डालने के लिए होगा। थर्मोकोल के प्याले में जो पानी है उसका द्रव्यमान 100 ग्राम है। पानी का तापमान 26.8 डिग्री सेल्सियस है।
एल्यूमिनियम रॉड का द्रव्यमान 8 ग्राम है। हम एल्यूमिनियम रॉड को थोड़ा गर्म करेंगे। अब हम ये रॉड पानी में डालेंगे और उसे थर्माकोल के प्याले से ढकेंगे ताकि ऊपर की ओर से ऊष्मा की हानि न हो पाए। क्या थोड़ी देर बाद पानी का और धातु के रॉड का तापमान समान होगा? इसका उत्तर है जी हाँ। धातु के रॉड का तापमान कम होगा और पानी का तापमान बढ़ जाएगा। थोड़ी देर बाद इन दोनों का तापमान एक हो जाएगा, जो 28.1 डिग्री सेल्सियस होगा। यदि हमने माना कि ऊष्मा की हानि नहीं हुई है, तब ऊष्मा में जो परिवर्तन हुआ है वो शून्य होगा। इसका अर्थ है कि बर्तन में जो पानी और धातु है उनकी संपूर्ण ऊर्जा समान है। इसी जानकारी के आधार पर हम एल्यूमिनियम रॉड का प्रारंभिक तापमान पता कर सकते हैं। जब हमने गर्म धातु M को कम तापमान वाले पानी W में डाला, तब जिस मात्रा में ऊष्मा का स्थानांतरण हुआ उसे हम Q कहेंगे। धातु का Q पानी के ऋणात्मक Q के जितना है। संक्रमित ऊष्मा का प्रमाण समान ही है। ऋण का चिन्ह मात्र दिशा दर्शाने के लिए है कि ऊष्मा का वहन उल्टी दिशा में हो रहा है। हम धातु के प्रारंभिक तापमान का पता लगा सकते हैं। पानी की विशिष्ट ऊष्मा चार दशमलव एक सात नौ जूल ग्राम डिग्री सेल्सियस है। एल्यूमिनियम की विशिष्ट ऊर्जा शून्य दशमलव नौ शून्य दो जूल ग्राम डिग्री सेल्सियस है। पानी के तापमान का फर्क 28.1 डिग्री सेल्सियस में से 26.8 डिग्री सेल्सियस घटाने से प्राप्त होगी, जो 1.3 है। पानी का द्रव्यमान 100 ग्राम है। पानी ने जो ऊष्मा संपादित की है वो होगी 100 ग्राम गुणा चार दशमलव एक सात नौ जूल ग्राम डिग्री सेल्सियस गुणा एक दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस को कुल मिलाकर 543 जूल इतनी होगी। पानी ने ये ऊर्जा एल्यूमिनियम के रॉड से ली है। एल्यूमिनियम का द्रव्यमान 8 ग्राम है। एल्यूमिनियम रॉड की विशिष्ट ऊष्मा शून्य दशमलव नौ शून्य दो जूल प्रति ग्राम डिग्री सेल्सियस है और उसका अंतिम तापमान 28.1 सेल्सियस है। इस समीकरण के आधार पर हम इसके प्रारंभिक तापमान की गणना कर सकते हैं। 8 ग्राम गुणा शून्य दशमलव नौ शून्य दो जूल प्रति ग्राम डिग्री सेल्सियस करेंगे और फाइनल में से 28.1 सेल्सियस को घटाकर शेष बचेगा उससे गुणा करेंगे, जो कुल मिलाकर 543 जूल होगा। ये कुल मिलाकर 75 डिग्री सेल्सियस अधिक 28.1 डिग्री सेल्सियस होगा।
इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि एल्यूमिनियम रॉड का प्रारंभिक तापमान 103 डिग्री सेल्सियस रहा होगा। सारांश, हमने कैलोरीमीटर की आवश्यकता के बारे में चर्चा की और उसे बनाने का एक आसान सा तरीका भी जाना। क्या आप इस प्रकार का कैलोरीमीटर बना सकते हैं? उस कैलोरीमीटर से आपको चुना पत्थर अर्थात कैल्शियम ऑक्साइड में पानी मिलाया जाने के बाद कितनी ऊष्मा निर्माण होती है, इसका मापन करना है। आप अन्य विविध प्रकार के संयोगों का भी अध्ययन कर सकते हैं, जैसे स्टील वुड और विनेगर, या फिर हमारे रोज के कपड़े धोने वाला साबुन अर्थात डिटर्जेंट और पानी आदि।